हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो माई यूट्यूब चैनल क्रिटेव मुकेस वीडियो तो फ्रेंड्स आज हम जानेंगे टर्मरिक के बारे में जिसको हिंदी में हल्दी बोलते हैं और यह पूरे इंडिया में उसका ऐस फूड यूज किया जाता है तो सबसे पहले हम इसकी जो प वेस्ट बना के यूज कर सकते हैं और सेकन प्रोपर्टी है एंटी एजिंग एंडि डिटोक्सिफाई एंटी एजिंग यानि जो हमारे बोड़ी के सेल होते है वो समय से पहले डेड हो जाते हैं और तो हमारी उम्र जादा दिखने लगती है तो उसको यह रोकता है और रुदुचन रागता है औरुडेश्ट प्रपर्टी है इसको हम ऑज भी उसकर सब्सराइब कर सकते हैं जैसे कि ऐसे एक भ वास हो गया 먹고 हुग गया और डिफरेंट टूट पेस्थ में भी इसको यूज किया जाता है और पर省 यह हैं यह एंटी कारसिनोगें, तो उसको यह रोकता है और हमें कैंसर होने से बचाता है और फ्रेंड्स आप इस चैनल पर पहली बार है तो वीडियो को स्ब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि नेक्स वीडियो को आपको नोटिपिकेशन मिलता रहे और इसके अब हम जानेगे उसक और यह कहीं पर भी उसको हम उगा सकते है और इसका जो रूट होता है उसको हमें पहले ड्राइ करना पड़ता है और ड्राइ करने के बाद उसको काटके हमें ग्राइंड करना पड़ता है और उसको as a healthy powder में उसको convert किया जाता है तो फ्रेंड्स यह हमने जो उसका रूट है उसको dry किया था फिर उसको हमने ये grinder में grind किया हुआ है तो आप देख सकते हो easily ये healthy powder में convert होता है लेकिन जब आप market में लेने जाते हो तो उसमें different adulation किया जाता है adulation यानि जो भी हमारी खाने के चीज है उसमें different chemical या कुछ भी ऐसा जिसको हम खा नहीं सकते उसको Adultrason बोलते है तो ऐसे हल्दी में भी किया जाता है उसमें जो चौक होता है जो हम स्कूल में यूज करते हैं ब्लेक बोड़् पर लिखने के लिए उसको इसमें आज वेट बढ़ाने के लिए उसको यूज किया जाता है और यह जब कैमिकल हमारे बोडी में जाते हैं तो हमारे बोडी में different भी disease होता है जिसे in digestion होता है vomiting होता है और यहां तक की cancer भी हो सकता है तो اسलिए हमे ये हल्दी हम घर पर भी इसको इसली बना सकते है और पूरे साल बर का हम store कर सकते है इसका प्रोपर्टी का बेनेफिड हमको तब ही मिलेगा जब ये origins होगा तो हम इसली घर पर भी हम इसको उगा सकते है और ऐसा हमारे पूरे साल का अल्दी प्रावडर हम इसको स्टोर करके रख सकते है तेंक यू फॉर वाचिंग